आप देख रहे हैं रास्ट्रिय हिंदी नियूज पार्टी प्रमोख किरेश यादव की पतनी डिमपल यादव को मेनपुरी से अपना कैंडिडेट बनाया गया है दरसल सपा ने डिमपल यादव की नाम का एलान करते हुए ट्वेट कर लिखा समाजवदी पार्टी द्वारा लोकसभशेत्र मेनपुरी उपचुनाव 2022 हेतु डिमपल यादव पूरु सांसद को प्रतियाशी गुशित किया गया है आपको बता दे डिमपल यादव इससे पहले भी सपा के टिकट पर सांसद रह चुकी है पहले बार उन्होंने 2014 में कनोज लोकसभश सीट पर जीत दर्ज की थी उस समय केवल सपा में पांच लोकसभश चुनाव जीते थे उन पांच उम्मेदवारों में डिमपल यादव भी शामिल थी लेकिन 2019 के लोकसभश चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था बता दी सीट पर 10 नमबर से नमांकन की प्रकडिया शुरू हो गई है और प्रतियाशी 17 नमबर तक नम आप देख रहे हैं रास्प्रिय हुगी न्यूज